हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज हम आपके साथ एक बहुत ही सुंदर सा design लेकर आए हैं। आशा करती हूँ आपको ये पसंद आएगा। अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा जो नए आए हैं। तो यहाँ पे कई बार ऐसा होता है कि जो हमारा सूट होता है तो ऊंचा बनता है, उसकी लंबाई कम होती है या फिर नीचे का घेरा प्लेन होता है। तो उसको हम design करने के लिए एक बहुत ही सुंदर सा एक पैटर्न लेकर आए हैं। यहाँ पे मैंने शर्ट बनाकर रखी हुई है। इस शर्ट का design मैंने आपके साथ पहले शेयर किया है, तो वीडियो को आप देख सकते हैं। तो ये जो शर्ट है इसकी लंबाई 40 inch तैयार है, लेकिन हमने 45 से 46 inch इसको रेडी रखना है। तो यहाँ पे लंबाई कम है, तो इसको कैसे बढ़ाया जाए। अगर आपको वैसे भी घेरा प्लेन लग रहा है तो वैसे भी आप इस design को बना सकते हैं। तो यहाँ पे 5 से 6 inch का ये design हमारा बनेगा। तो यहाँ पे हमने एक कपड़ा लिया है बॉटम वाला। ये जो कपड़ा है हमने अपने बॉटम के साथ का लिया है और यहाँ पे एक हमारी इंसर्ट लेस ली है। ये जो कपड़ा है इसकी जो लंबाई है, चौड़ाई है, लंबाई तो अपने घेरे के हिसाब से रख लेनी है, चौड़ाई हम यहाँ पे 4 से 4.5 inch रख लेंगे। यहाँ पे इस इंसर्ट को हम लगा देते हैं। 4.5 inch की पट्टी काट कर इसको मैंने लंबा ही अभी ले लिया है और इसके ऊपर एक इंसर्ट लगा लेते हैं और इसको इस तरह स्टिच कर लेते हैं। स्टिच करने के बाद इसकी हमने कटिंग करनी है। यहाँ पे हम 2 से 2.5 inch का चौड़ा इसको कट कर लेते हैं। यहाँ पे मैं लाइन के हिसाब से कट कर रही हूँ, 3 लाइन मैंने यहाँ पे कट कर ली हैं। इसी तरह की हमारी ये पट्टियाँ बनेंगी। अब दोबारा से इंसर्ट को हम इस वाले पीस के ऊपर जोड़ लेते हैं। ऐसे ही हमने इंसर्ट को लगाते जाना है और कपड़े को जोड़ते जाना है। जितनी हमारी घेरे की पट्टी होगी, जितनी भी हमारी चौड़ी पट्टी है, घेरा जितना भी है हमारा 21, 22, 24 जो भी है, उतनी चौड़ी ये पट्टी हमने रेडी कर लेनी है। तो यहाँ पे मैं फिर दोबारा से इसे कट कर लेती हूँ और कट करने के बाद इस तरह इसको फोल्ड करके स्टिच ज़रूर करना है, क्योंकि ये जो बाहर की तरफ बिल्कुल ना आए। तो यहाँ पे ये देखिए इस तरह बन गया है। अब इसकी दोनों साइड कपड़ा दोबारा से लगा देते हैं। अब दोनों साइड हमने कपड़ा लगाकर इसको ऐसे ही अटैच कर लेना है। वैसे ही हम दो दो ढाई ढाई inch के गैप पे इसको सिलते जाएंगे और इसे बना लेंगे पूरी पट्टी को। लीजिए ये हमने पूरी लंबी पट्टी बना ली है। मैंने थोड़ी अपने घेरे से एक्स्ट्रा ही बनाई है, थोड़ा कम ना रहे इसलिए। तो यहाँ पे अब इसको क्रिएट करना है, design को हमने बहुत ही अच्छा सा बनाना है। यहाँ पे मैंने शर्ट के साथ की एक लंबी पट्टी और ली है, जिसकी चौड़ाई हमने 3 inch ली है। तो यहाँ पे 3 inch चौड़ी पट्टी हमने लेकर रखी है। इसको हम इसके नीचे रखेंगे और इंसर्ट वाले हिस्से को हमने सीधा रखना है। अब जो सीधी साइड है वो ऊपर की तरफ होगी और कपड़े की हमने सीधी साइड रखी है नीचे वाले की भी। अब इसके ऊपर एक सीधी सिलाई ऐसे ही हमने लगा लेनी है आधे inch का मार्जिन देते हुए। तो यहाँ पे हम इसके आधे inch के मार्जिन पे इसको स्टिच करते हैं पहले।
अब देखिए, सिलाई लगाने के बाद हमने इस तरह इसको खोल लेना है कपड़े को बाहर की तरफ, और यहाँ पे इस कपड़े को अंदर की तरफ दबा देना है। इसको हम एक दबाव की सिलाई पक्का लगाएंगे तभी ये अच्छी तरह सेट हो जाएगा। तो इसको तो दबाव की सिलाई लगाकर जो नीचे का कपड़ा है, जो हमने शर्ट का लगाया है, उसको हमने ऊपर की तरफ फोल्ड कर देना है। इस तरह हम इसे थोड़ा सा फोल्ड करेंगे और इस design को ऐसे ऊपर की तरफ करते हुए जो सिलाई हमने पहले लगाई थी उसके ऊपर रख के इसको सिल देंगे। सिलाई हमारी बिल्कुल नहीं दिखनी चाहिए, इसको भी हमने सीधा सिल लेना है। अब देखिए, इसे हमने सिल लिया है सीधा। अब ये पट्टी हमारी रेडी हो गई है और यहाँ पे अब एक लेस लेते हैं। ये हमने लेस ली है एक स्कैल्प वाली, यानी कि कर्व वाली, इस तरह कट्स हैं इसके अंदर। अब इसको हम सीधा रखते हुए इसके ऊपर रखेंगे कपड़े को और स्टिच कर देंगे लेस को इसके साथ। लेस को हमने इसके साथ अटैच करना है। लेस होगी वो आप अपनी पसंद की लगा सकते हो, कोई भी जो आपके पास अवेलेबल हो। अगर लेस नहीं है तो कपड़े के ट्रायंगल्स बनाकर भी आप इसके अंदर लगा सकते हो। तो लीजिए, लेस को हमने अटैच कर दिया है। एक्स्ट्रा लेस को हम कट कर देते हैं। अभी हम ऊपर के हिस्से में भी थोड़ा सा design बनाएंगे। नीचे का हिस्सा ये रेडी हो गया है। अब नीचे का हिस्सा रेडी है, ऊपर के हिस्से में भी हमने इसको कंप्लीट करना है। तो ऊपर के हिस्से में भी हम एक पट्टी लगाएंगे। डेढ़ inch चौड़ी एक पट्टी ले लेते हैं। इस तरह मैंने डेढ़ inch चौड़ी एक पट्टी ली है। इसको अब इसके अंदर अटैच करेंगे। यहाँ पे एक सिलाई लगाकर पहले इसको जोड़ना शुरू करते हैं। इसको हमने सीधा रखा है कपड़े को, जो हमारा पैटर्न है, और पट्टी को हमने उल्टा रखना है। पट्टी को उल्टा रख के पैटर्न को सीधा रख के एक सीधी सिलाई लगा लेते हैं पहले। इस तरह सीधी सिलाई लगाकर फिर उसी तरह हमने इसको एक दबाव की सिलाई भी लगानी है। यहाँ पे आप अगर कोई इंसर्ट लेस डालना चाहते हैं तो वो भी डाल सकते हैं, उससे भी ये design अच्छा बनेगा। तो इस तरह कपड़े को हम इस तरह फोल्ड करेंगे और एक दबाव की सिलाई ऊपर लगा देंगे ताकि ये पलटी ना खाए, बिल्कुल भी इंसर्ट की साइड में ना आए। अब हम इसको सिलने के बाद इसके ऊपर हमने घेरा जोड़ना है, लेकिन उससे पहले इसके अंदर हम एक इंसर्ट अटैच कर देते हैं, तो इससे इसकी ग्रेस बहुत अच्छी आ जाएगी। वही वाला इंसर्ट जो हमने नीचे लगाया था, इसको हम इसके ऊपर रख के सिल देंगे सीधी सिलाई लगाते हुए। आपको अगर कोई भी सिंपल सा सूट design करना है तो अगर इस design को आप बनाते हैं तो बहुत ही इसका औसम सा लुक आता है। मेरे पास जो ये सूट था बिल्कुल सिंपल सा था, लेकिन इसको जब हमने बनाया तो इसका लुक बहुत अच्छा आया, सबको बहुत पसंद आया है ये design. तो इंसर्ट को हमने पलटी करके एक इसको दबाव की सिलाई भी लगा दी है। अब हमारा ये पैटर्न बनकर तैयार है। तो लीजिए, पैटर्न हमारा बन गया है। अब इसको हमने शर्ट के अंदर रेडी करना है। आप देख सकते हैं कितना सुंदर ये लग रहा है।
इसकी लंबाई मैं आपको बता देती हूँ ये कितना लंबा बना है। अभी ये जो बना है छः इंच का बन गया है, तो तकरीबन इतना ही हमें चाहिए था अपनी शर्ट के नीचे लगाने के लिए। तो अब हम शर्ट लेते हैं और शर्ट के ऊपर इसको रख के अटैच कर देंगे। तो यहाँ पे मैंने शर्ट को इस तरह अंदर से कट लगा लिया है दोनों साइड से, क्योंकि ये बराबर फोल्ड होगा। तो अब हमने सीधी साइड रखनी है शर्ट की और जो ये पैटर्न है इसको हमने उल्टा रखना है। पैटर्न को हम इस तरह उल्टा रखेंगे और शर्ट की सीधी साइड रखेंगे और इसको सीधा रख के सिल लेंगे। इसको जोड़ने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, एक ही सिलाई से ये जुड़ जाएगा। इस तरह हमने जहाँ पे कट लगाया था बिल्कुल उसके ऊपर रखना है, रख के हम सिलाई लगाना शुरू करते हैं। तो इस तरह हमने एक सीधी सिलाई लगा देनी है। सीधी सिलाई लगाने के बाद इसको हमने पलटी करके एक दबाव की सिलाई लगानी है। उसके बाद ये घेरा हमारा रेडी हो जाएगा। और यहाँ पे आपने साइड से जितना फोल्ड करना है उतना फोल्ड कर लीजिए। एक्स्ट्रा कपड़े को आप इस तरह कट कर दीजिए। अब एक दबाव की सिलाई लगाकर इसको कंप्लीट कर लेते हैं। और देखिए बहुत ही सुंदर सा ये हमारा पैटर्न बनकर तैयार हुआ है। देखने में बहुत ही बढ़िया लग रहा है। बिल्कुल सिंपल से कुर्ते का जो लुक है वो बदल जाएगा इस घेरे के साथ। और अगर आपका कपड़ा कम है तो उसकी लंबाई भी पूरी हो जाएगी। इसको साइड से, दोनों साइड से हम फिनिश कर देते हैं और ये पैटर्न बनकर तैयार हो गया है। आपको ये पैटर्न कैसा लगा है, design कैसा लगा है और कितना ये आपके लिए हेल्पफुल है, आप किस किस के लिए ये हेल्पफुल है, आप हमें कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और अगर आपने पहले इसको बनाया है तो भी बताइएगा, अगर आपके लिए नया है तो भी बताइएगा। Thank you for watching this video. तो लीजिए ये छः इंच का घेरा हमारा बढ़ गया है लंबा और शर्ट का design बहुत ही सुंदर लग रहा है। और कंप्लीट होने के बाद ये देखिए बॉटम हमने बनाई है इसकी, इसका घेरा बनाया है, इसके बाजू बनाए थे, इसका गला बनाया था। आपको जो जो वीडियो देखनी है वो आप हमारे चैनल पे देख सकते हैं, सब वीडियो मैंने डाल दी है। अभी इसकी बॉटम की रहती है वो मैं नेक्स्ट उस पर डाल दूँगी। तो आपका इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। आपको ये सूट design कैसा लगा वो भी ज़रूर बताइएगा। Thank you for watching.